Hello friend, welcome to my YouTube channel smile stock market. Friend, जो भी चैनल में फर्स्ट टाइम विजिट कर प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। फ्रेंड, अभी moschip टेक्नोलॉजी से रिलेटेड वीडियो आ चुकी है, semiconductor का स्टॉक है, उससे रिलेटेड फर्स्ट स्टॉक है जिसने अपने रिजल्ट पेश किए हैं। तो कंपनी का पढ़ना ही पड़ेगा अपन को रिजल्ट, क्योंकि बहुत ही इंपॉर्टेंट है कि सारी कंपनी इसी से रिलेटेड काम कर रही है अभी इस टाइम पे। तो कंपनी का अपन रिजल्ट पे आ गए तो फिगर इन लैक्स में रहेगा, तो अपन पर सीधे सीक्वेंस एक ही है, दिसंबर सितंबर दिसंबर, लास्ट वाला दिसंबर जो रहेगा वो लास्ट ईयर का रहेगा। तो कंपनी के टोटल सेल्स देख सकते हैं, इस टाइम की फिगर एकदम क्लियर है, आपको दिख रहा होगा। इस टाइम की जो कंपनी की सेल हुई है थ्री नाइन फाइव एट हुई, लास्ट टाइम की देख सकते हैं थ्री नाइन टू नाइन थी, और लास्ट ईयर की बात करें तो टू सेवन सेवन एट, तो मतलब देख सकते हैं दोनों बेसिस में कंपनी का बिजनेस अच्छा हुआ। ईयर ऑन ईयर बेसिस में कंपनी के में जंप है, और क्वार्टर ऑन क्वार्टर भी बेसिस देखें तो कंपनी में दोनों में जंप है। Year on year basis compare कर क्वार्टर से तो एकदम फ्लैट परफॉर्मेंस है, ज़्यादा जंप नहीं, करीब थर्टी थाउजेंड का अप्रॉक्स थर्टी लैक्स के आसपास की जंप दिख रही है। तो कंपनी के तो हो गई कंपनी के एक्सपेंस, बट कंपनी की एक चीज़ होता है कि अगर इनकम फ्लैट है तो बट कंपनी एक्सपेंस में कंट्रोल कर दे तो वो स्टॉक बहुत ही अच्छा होता है। तो सेम कंपनी ने ऐसा ही किया है कि कंपनी के इनकम फ्लैट परफॉर्मेंस दिखाई, बट कंपनी ने जो एक्सपेंस है उसमें कंट्रोल कर दिया। तो आप देख सकते हैं इस टाइम का जो कंपनी का एक्सपेंस हुआ है थ्री सेवन फोर सेवन का, वो जो लास्ट टाइम का हुआ था थ्री सेवन सिक्स एट का, तो मतलब देख सकते हैं quarter on quarter basis expense कम हो गया। एक्सपेंस कम होगा तो क्या होगा, डेफिनेट स्टॉक को फायदा होगा, प्रॉफिट ज़्यादा बढ़ेगा। तो सेम कंपनी ने यही किया कि अपने एक्सपेंस को कंट्रोल कर दिया, जिसके कारण से कंपनी का नंबर आपको सुधरते हुए देखने को मिलेगा। तो आप देख सकते हैं इस टाइम का एक्सपेंस हुआ three seven four seven, last time का था three seven six eight, last year की बात करें टू नाइन टू वन था, जो दोनों बेसिस में आप देखें तो अच्छी परफॉर्मेंस दी है। तो इसके बाद आएगा कंपनी का इनकम माइनस एक्सपेंस करने का profit for the profit before tax. तो आप देख सकते हैं इस टाइम का जो कंपनी का प्रॉफिट हुआ है वो दो सौ ग्यारह लाख का हुआ, जो उसके पहले आप बात करें तो दो सौ साठ, सॉरी एक सौ साठ, और लास्ट टाइम की बात करें तो वन फोर्टी थ्री का नेगेटिव रिटर्न दिए थे कंपनी ने। इसके बाद आप देख सकते हैं सारे एडजस्टमेंट होंगे तो टैक्स देना पड़ेगा, तो कंपनी को कुछ टैक्स तो दिया नहीं कंपनी ने। तो नेट प्रॉफिट की बात करें तो नेट प्रॉफिट देख सकते हैं इस टाइम का जो हुआ है दो सौ ग्यारह, जो ऊपर फिगर देखा था अपन ने वही है, नीचे एक सौ साठ और लास्ट टाइम का वन फोर्टी थ्री। तो इसके बाद कंपनी का अपन सीधे चलेंगे अर्निंग पर शेयर में, तो इस टाइम का अर्निंग पर भी शेयर देख सकते हैं जो कंपनी का इस टाइम में बढ़कर आप देख सकते हैं ज़ीरो पॉइंट वन थ्री हो गया। लास्ट क्वार्टर की बात करें तो ज़ीरो पॉइंट वन ज़ीरो, तो लास्ट ईयर की बात करें तो ये नेगेटिव में रिटर्न दिए थे कंपनी के। ये सब आपको नोट्स पढ़ने जरूरी होते हैं, आप इनका रिजल्ट को डाउनलोड कर सकते हैं बीएसई की साइट से, वहाँ से पूरा डिटेल पढ़ना अच्छी इंपॉर्टेंट रहता है। यस, कंपनी का ये इंपॉर्टेंट बिजनेस है, semiconductor का बिजनेस बढ़ रहा है कि नहीं बढ़ रहा, तो आप देख सकते हैं जो कंपनी का लास्ट टाइम बिजनेस था टू थ्री थ्री सेवन, उससे बढ़कर थ्री डबल थ्री फोर फाइव हो गया। बट लास्ट क्वार्टर से बात करूँ तो इसमें थोड़ा सा कंपनी का बिजनेस डाउन हुआ है, थ्री फोर वन टू का डबल थ्री फोर फाइव, तो थोड़ा बहुत बिजनेस अप्स एंड डाउन चलता है, बट कंपनी ने जो एक्सपेंस में कंट्रोल करा जिसके कारण इसको डबल बेनिफिट होगा कि कंपनी की एक तो सेल बढ़ गई, ऊपर दूसरा बेनिफिट होगा कंपनी ने अपने एक्सपेंस में कंट्रोल किया, जो एक अच्छा बेनिफिट माना जाता है कि कंपनी लॉन्ग टर्म में और भी अच्छा प्रॉफिट जनरेट कर सकती है। जिसके पास भी स्टॉक है वो लॉन्ग टर्म के लिए होल्ड कर सकता है, और जो शॉर्ट टर्म के लिए आया था वो भी होल्ड कर सकता है स्टॉक को। आने वाले टाइम पे आपको और अच्छे रिटर्न मिल सकते हैं स्टॉक पे, क्योंकि कंपनी ने परफॉर्मेंस अच्छी दिखाई और पीएलएस स्कीम का भी स्टॉक को फ़ायदा मिलेगा। तो फ्रेंड्स कंपनी के आगे चार्ट पैटर्न में नाम पढ़ सकते हो moschip टेक्नोलॉजी लिमिटेड कंपनी का भी प्राइस चल रहा है एट्टी फाइव का। पाँच दिन की बात करें तो पाँच दिन में आप देख सकते हो नौ परसेंट की रिटर्न है, एक महीने में तेईस परसेंट की रिटर्न, छः महीने में नाइन्टी फाइव परसेंट की रिटर्न, एक साल में कंपनी देख सकते हो फोर फिफ्टी फोर परसेंट के रिटर्न है। फाइव साल ईयर की बात करें फोर्टी फाइव परसेंट के आसपास के रिटर्न और मैक्सिमम की बात करें तो पाँच सौ छः परसेंट के रिटर्न दिए। कंपनी के आज के दिन की परफॉर्मेंस की बात करें तो एटी फाइव पे ओपन हुआ था, हाई लगाया था एटी फाइव का, लो ही बनाया एटी टू का। मार्केट का इसके हिसाब से बात करें तो वन पॉइंट थ्री से मतलब माइक्रो कैप की कंपनी, मतलब कंपनी का पैटर्न ही ऐसा रहेगा कि भागेगा एकदम रॉकेट की तरह और नीचे भी आएगा रॉकेट की तरह। ये चीज़ का आपको नोटिस रखना चाहिए। जो भी कोई स्टॉक छोटे स्टॉक मार्केट कैप में जाते हैं तो उनमें रिस्क बहुत ज़्यादा होता है, ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। पी रेशियो भी देख सकते हैं कंपनी को बहुत ही ज़्यादा two point two one seven two percent का पी रेशियो भी है। तो कंपनी को कल मार्केट को कैसे रिटर्न रिटर्न लगे वो कल मार्केट ही आपको बता देगा। फिफ्टी टू हाई की बात करें तो एक सौ एक का लो की बात करें तो चौदह है। जिनके पास भी स्टॉक है अच्छे रिजल्ट कंपनी ने पेश करे तो डेफिनेटली आप इसको लॉन्ग टर्म में होल्ड कर सकते हैं। कंपनी की बैलेंस शीट भी चेक करते हैं तो छोटी कंपनी तो छोटे रिजर्व होंगे तो रिजर्व देख सकते हैं fifty seven, fifty four, fifty five. Long term कर्जे की बात करें तो एक चीज़ बहुत ही अच्छी है, कंपनी का कर्जा लगातार कम होता जा रहा है। बीस लाख, अठारह लाख, पंद्रह लाख, मतलब कंपनी अपना कर्जे को कम करना चाह रही है। शॉर्ट टर्म की बात करें तो शॉर्ट टर्म में देख सकते हो forty nine, sorry forty two, fifty nine और फिफ्टी नाइन पॉइंट थ्री जीरो, मतलब इस एक करोड़ में फिगर रहेंगे फिफ्टी नाइन। कंपनी का cash cash and cash equivalents की बात करें तो करीब दो ढाई करोड़ के आसपास का कंपनी के पास कैश है। तो जो भी लोग रिस्क लेना चाहते हैं उसमें बने रह सकते हैं और कोई रिस्क लेना चाहता है तो स्टॉक में मिनिमम क्वांटिटी लगा के उठा सकता है लॉन्ग टर्म के लिए। डेफिनेट कंपनी का और भी परफॉर्मेंस अगर नंबर सुधरते हैं अपना और अपना इन्वेस्टमेंट बढ़ा सकते हैं। एकदम लमसम अमाउंट नहीं लगाने का कि लगा दिया आपने बोले कि लॉन्ग टर्म में बहुत पैसा बनेगा, ऐसा बिल्कुल नहीं होगा। आपको प्रेशर में आएंगे जब भी स्टॉक बहुत ज़्यादा नीचे आएगा फिर आप और बाय कर सकते हैं। अभी थोड़ा होल्ड करें लॉन्ग टर्म में और अच्छा परफॉर्मेंस देती है तो कंपनी में और माल उठा सकते हैं। आशा करता हूँ वीडियो में बहुत कुछ सीखने को मिला। Please like and subscribe my channel. We will another.